हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वो इसलिए क्योंकि जब हम घर को बनाते हैं तो हमारे माइंड में ना बहुत सारे कन्फ्यूजन चलते हैं। जब हम अपने घर के फ्रंट में रेलिंग का डिज़ाइन को चूज़ कर रहे होते हैं कि यार हम कौन सा रेलिंग का डिज़ाइन लगाएँ, सस्ता भी होना चाहिए, अच्छा भी होना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको लोहे की पाँच रेलिंग के डिज़ाइन आपको दिखाने वाला हूँ, जो सच में वो सस्ते भी हैं और बहुत अच्छे भी हैं। उन डिज़ाइन के बारे में एक एक करके आपको डिस्कस भी करूँगा दिखा के, ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए कैसे आप अपने घर में उसको दे सकते हैं और पसंद आने वाले हैं आपको। बस वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो यहाँ पे जैसे कि आप वीडियो में देख ही पा रहे हैं, जो पहला डिज़ाइन है वो सामने आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो रेलिंग का डिज़ाइन दिया गया ये एमएस के जो पाइप होते हैं, होल पाइप यहाँ पे देखेंगे, जो पाइप है होल पाइप है, एक इंची चौड़ाई में और लंबाई की बात करें तो टॉप वाला आउटर जो है वो डेढ़ इंची है। तो इस तरीके से ये आउटर कवर हो गया और साथ में जो बीच में आप कुछ वर्टिकल कुछ हॉरिजॉन्टल दिखाई दे रहे हैं वो एक इंची बाई एक इंची के हैं। चार चार इंची का थोड़ा गैप दिया गया है, आप चाहें तो तीन इंची दे सकते हैं। और बात करें तो इस रेलिंग के डिज़ाइन की तो ये लाइट वेट होते हैं, ठीक है। लाइट वेट भी रहेंगे तो किसी तरह का पैरापिट वॉल पे छज्जे पे कोई लोड भी नहीं आएगा आपका। अब यहाँ पे जो लगाया गया आप देखेंगे कि ये जो नीचे से आप देख पा रहे हैं ये एक फीट यहाँ पे नीचे से Brick work किया हुआ है, चिनाई की हुई है, और उसके बाद ये दो फीट यहाँ पे आपका रेलिंग की हाइट है, तो पूरी हाइट हो गई तीन फीट हाइट। तो अब यहाँ पे जो भी आपका फ्रंट में रहने वाला है, और कोशिश करना है कि छः फीट से पाँच फीट चार फीट के दायरे में जो है आपको एक पिलर भी बना के देना है। जैसा आप ये देख पा रहे हैं, ये इससे अच्छे से एंकर हो जाता है तो अच्छे से पकड़ भी हो जाती है। और ध्यान रखें इसमें आप इतनी अच्छे से कंक्रीटिंग करें कि ये लूज़ नहीं हो। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप अपने घर में थोड़ा बजट देख के चल रहे हैं रेलिंग के डिज़ाइन को लेकर, तो ये रेलिंग का डिज़ाइन आपके लिए ठीक रहेगा, जो कि लाइट वेट है और बात करें तो पेंट होके बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो हम आगे बढ़ेंगे, जो हमारा दूसरा रेलिंग का डिज़ाइन होने वाला है, मैं एंड में आपको बताऊँगा भी कि ये रेलिंग के डिज़ाइन जो है वो कितने कॉस्ट में पड़ जाएंगे, लमसम आपको बताऊँगा, और सभी डिज़ाइनों का सेम ही रहेगा थोड़ा बहुत। तो यहाँ पे हम अगर बात करें जो नेक्स्ट डिज़ाइन के बारे में बात करने वाले हैं, वो सामने आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि यहाँ जो आप देखेंगे इसमें जो होल पाइप का भी इस्तेमाल किया गया है और साथ ही माइल्ड स्टील के जो पाइप के आते हैं, स्टील आती है, उसका भी इस्तेमाल किया गया है। तो मैं पहले आपको बाहर की साइड से दिखा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। पहले लुक आपको देख लीजिए फ्रंट से भी, ताकि आपको पता चल सके कि अगर हम अपने घर में देते हैं तो किस तरीके से ये आगे हमें दिखाई देने वाला है। तो हम यहाँ बात करें इस डिज़ाइन की, तो ये भी बहुत ही सुंदर डिज़ाइन मुझे लगा और साथ ही मैं इसके बारे में आपको और भी डीप तरीके से बताऊँगा और सब बजट में रहेगा, ठीक है। क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी है कि जब मैंने खुद अपना घर बना रहा था तो मेरे माइंड में एक रेलिंग के डिज़ाइन को लेकर बहुत सी कन्फ्यूजन थी। तो यहाँ अगर हम देखें इस रेलिंग के डिज़ाइन को, तो ये आप देखेंगे और पास आप जो देख रहे हैं वो डेढ़ इंची बाई बस सॉरी एक इंची बाई एक इंची का जो पाइप है वो आउटर वॉल में आउटर कवरिंग घुमाया गया है और उसके बीच में जो एक बॉक्स बनाया गया है ऑफ साइड छोड़ के, जो तीन इंची का चारों साइड से, और बीच में एक बॉक्स बनाया गया है जो लैंडस्केप में आपको दिखाई दे रहा है। इसमें जो स्टील के माइल्ड स्टील जो आता है उसका एक क्रॉस में डिज़ाइन बनाया गया है जो आप देख रहे हैं, ठीक है। अब हर एक रेलिंग में आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि जो भी आपकी एंकरिंग हो रही है, जहाँ भी आपके होल फास्ट यहाँ पे छोड़े जाते हैं रेलिंग को लगाते समय, वो आपको कंक्रीटिंग करनी है। जैसे कि उस वाले में तो प्लास्टर हो गया तो आपको समझ में नहीं आया कि मैं किस चीज़ के बारे में बोल रहा था, पर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये जो पिलर बनाए गए हैं और जहाँ जहाँ इनको कास्ट किया है वहाँ पर इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कंक्रीटिंग की गई है ताकि ये अच्छे से फंस जाए। और मैं आपको दिखा देता हूँ सामने से, तो ये रेलिंग का डिज़ाइन है ये। तो इसी में भी इसमें जो करा गया है, इसकी जो हाइट है ये सेम वही हाइट है, दो फीट इसकी लोहे की रेलिंग की हाइट है और अगर नीचे से बात करें तो एक फीट इसमें Brick work किया गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट रेलिंग के डिज़ाइन के ऊपर। तो वो जो आप सामने देख रहे हैं, जैसे कि इस घर की मैं बात करूँ तो ये तो देखो मोस्टली अगर देखा जाए तो अस्सी परसेंट पचासी परसेंट ये कंप्लीट ही हो चुका है। और यहाँ सामने से आपको जो दिखाई दे रहा है वो आप देख पा रहे हैं कि इसका छज्जा निकाल के और नीचे यहाँ पे क्या किया गया कि जो खपड़ैल होती है या फिर हमारी जो चकली होती है, टाइल्स होती है ईंट की, उसका डिज़ाइन बनाने में हेल्प की गई है और बाद में उसके ऊपर जो है रेलिंग का डिज़ाइन दिया गया है। तो यहाँ पे जो मैंने आपको इस घर में जो रेलिंग का डिज़ाइन दिखाया था वो भी काफ़ी मुझे अच्छा लगा। देखो ये क्या होता है ना कि जितना आप सिंपल रखते हो ना उतना ज़्यादा ठीक रहता है। बहुत से लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन दे लेते हैं, बहुत हैवी हैवी स्टील का यूज़ करते हैं और वो कोई ज़रूरी नहीं है। पर यहाँ पे मैं तो कोशिश करूँगा आपको कि कम बजट में आपको वो चीज़ मिल सके जो आपको खुश रख सके। जैसे कि आप सामने आप देखेंगे ये डिज़ाइन भी आप दे सकते हैं और ये भी हमारा जो है माइल्ड स्टील की जो होल पाइप आते हैं उसी एम एस के जो होल पाइप आते हैं उसी से ये बनाया गया है, ठीक है। जैसे आप देखोगे इसमें यहाँ पे जो दिखाया गया है एक तरीके से एक हवेली टाइप से बनाया गया है, दोनों साइड में यहाँ पे विंडो दी गई है और ऊपर यहाँ पे पोर्च बना के ये लुक दिया गया है। तो इस तरीके का भी आप railing design दे सकते हैं अपने घर में। अभी मैं और अगर डिज़ाइन की बात करूँ तो ये मुझे डिज़ाइन है ना, देखा जाए तो एकदम बहुत सिंपल, बहुत ही सिंपल जिसको बोलते हैं, मुझे बहुत सिंपल लगा और अच्छी की बात करें तो बहुत अच्छा भी लगा, ठीक है। यहाँ पे आ, मैं अगर बात करूँ तो जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं ये एकदम बहुत सिंपल है, बस हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल पाइप है, इसमें पौन इंची बाई पौन इंची के पाइप जो है बीच में दिए हुए हैं, आउटर में जो दिए हैं वो सवा इंची बाई सवा इंची के पाइप है, जैसे आप देख रहे हैं इस तरीके से। तो ये रेलिंग भी आपके लिए काफ़ी ठीक रहेगी अगर आप चाहते हैं कि मैं आ, सस्ता भी लगाऊं और साथ ही अगर बात करें तो बहुत सिंपल रखूं, किसी तरह का ज़्यादा डिज़ाइन भी ना लेके चलूँ। तो ये जो देख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो रेलिंग आती है सब आती तो सब केजी में, केजी में आती है, ठीक है, केजी में नापी जाएंगी, आपकी केजी में तोली जाएंगी और ये देखा जाए तो बहुत सस्ती रहती है। और यहाँ पे अगर हम और चीज़ की बात करें तो जब रेलिंग लगा रहे होते हो तो कुछ रेलिंग की टिप्स भी मैं दे देता हूँ आपको। लगाते समय लेवल का चेक ज़रूर करना है कि कैसे कहाँ कौन सी हमें बीच में इसको पिलर बना के जॉइंट करना है और किसी तरह की टेढ़ी नहीं होनी चाहिए। बनाते समय भी आपको जब लेके आएंगे ख़रीद के तो वहाँ पर आपको एक बार चेक ज़रूर कर लेना है कि जिसने ये बनाई है वो एकदम गुनिया में बनाया है या नहीं बनाया है। अगर वही गुनिया में बना के नहीं देगा तो जो साइड पे काम करने वाला मिस्त्री है वो भी इसको प्रॉपर तरीके से लगा नहीं पाएगा। तो ये सब का ध्यान ज़रूर रखें, प्रॉपर मार्किंग करें, मार्किंग करने के बाद इनको लगाएं। अभी हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट डिज़ाइन के ऊपर जो लास्ट है, तो वो डिज़ाइन सामने आप ये देख पा रहे हैं, ठीक है। इसमें जो क्या है, इसमें थोड़ा जो पाइप है या कह सकते हैं जो रेलिंग में लोहे का इस्तेमाल किया वो थोड़ा ज़्यादा किया गया है। बाकी रेलिंग से देखा जाए तो इसमें थोड़ा वेट आपको मिलेगा। जैसे कि आप ऊपर की ऊपर का जो पाइप आप देखेंगे जो हैंड रेल में दे, देखा जाएगा वो आपका सवा इंची बाई सवा इंची का पाइप है। चाहे तो आप दो इंची बाई दो इंची या डेढ़ इंची बाई डेढ़ इंची का कर सकते हैं। दो इंची बाई दो इंची का रेलिंग डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो ये सोच के आपको ज़रूर चलना है। और ध्यान रखिए कि इसकी हाइट को लेके पता करना है कि तीन फीट से आपकी हाइट ज़्यादा कम मतलब कम नहीं होनी चाहिए। चाहे तो आप सवा तीन फीट कर सकते हैं, साढ़े तीन फीट भी आ, बहुत से लोग कर लेते हैं, क्योंकि घर में जो आपके बच्चे होते हैं वो उधर की तरफ ना देख सकें, मतलब ना ज़्यादा गिर सकें, बहुत से लोग चढ़ जाते हैं इन सब चीज़ों पर, तो ये सोचना पड़ना। देखो आप यहाँ देखोगे कि ये जो रेलिंग है इसकी हाइट जो है वो है सवा दो फीट, ठीक है। ये सवा दो फीट इसकी पूरी हाइट है और नीचे जो बॉटम में Brick work किया है वो नौ इंची किया गया है। और अगर बात करें तो यहाँ पे इसका जो मुझे बैंड दिखाई दिया वो काफ़ी ठीक लगा। और ये जो देखोगे आप ऊपर का जो मैंने पाइप बता दिया, नीचे जितने भी आपके जो पाइप है वो जो होल पाइप है वो आप देखेंगे वो पौन इंची बाई पौन इंची के हैं। वर्टिकल देखेंगे तो एक इंची बाई एक इंची के हैं। और नीचे जो आप देखेंगे जो काफ़ी ज़्यादा पाइप स्टील के जो सरिया लगाया गया है माइल्ड स्टील का, वो थोड़ा कम गैप दिया हुआ है। यानी कि अगर बात करें तो दो दो इंची एक एक इंची भी नहीं है, इतना गैप देके यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेलिंग दी गई है। अभी हम बात कर लेते हैं इनके कॉस्ट की। तो जो भी मैंने आपको रेलिंग के डिज़ाइन दिखाए, आई होपफुली आपको पसंद आए होंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको सब पसंद आए होंगे, बट हाँ अगर कोई भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा रेलिंग के जो कॉस्ट रही है। इस तरह की जो रेलिंग के जो कॉस्ट रहती है वो आप अस्सी रुपये पर के जी के हिसाब से बनाई जा सकती है और बाकी मार्केट के ऊपर डिपेंड करेगा तो अस्सी से पिचासी हो सकता है या नब्बे हो सकता है, बट इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो ये क्या है, अच्छी रेलिंग थी, सस्ती रेलिंग के डिज़ाइन थे और मुझे लगता है कि आपको पसंद भी आए होंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट में जरूर बताना कैसी लगी। Thank you for watching video.